असलाम अलेकुम विल्कुम तो मैं चैनल आज मैं मताने जा रहे हैं दोशा आलू का सालन और चटनी एक वीडियो में तीन भी चीज़ां बताऊंगे और मा पाशाला बहुत अच्छे बनेंगे चली जली से स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैं लिए हूँ चामल जो डेली हम य तीन चैने के दल तो टीस्पून मेथि अब यह सार अधीन चीज़ान को डाल लिनके बाद 4-5 चार से पांद पाने से इसके वाश कर लेंगे चली meant इसको पाने इसको दूब बने के तुबढ़ा रह जोर्द 거지 औरमासा केनों बज़े नों बिज़ें पडिक्र पर्ज़ांग को सुभाक के 9 बजए में इसको तीन पानी से वाश करें तीन से ज्यादा ने इकारना तीन पानी से वाश करें और उस्फरी जेक इसको पानी में भीगने छोड़ें और शाम के नहुं अब हरी 12 गंडे हो गए अब फिर कि इस वह ग्रैंड करके छौड़ जतेंगे, सुभा में 9 बजे कटाइंगे, 9-10 बजे कटाए झौक हिस को बिलकुल fine paste नहीं हल्का सा द dáल दर दरहना हल्का सा दल दरह बिल्कुल fine paste नहीं जहرा hlki सी कनी ज्यादा भी ने रहना occup Ri इंद लाइट रहना हुआचे अगर ज्यादा इंद रहेंगे तो ममें आदेञा हर् सकत हो जाते हैं सब अगर अगर हल्की सिकने रखेंगे तो करिस्पी बनते हैं । एक ट्रेप में तो 2, फिर्ट में कलिए पनागे होते हैं 2 से 3 ट्रेप करना पड़ता है ये दुसरी ट्रिप है में को कम से कम तीन ट्रिप में पीसना पड़ेंगा चरिए मेरी ये लास्ट ट्रिप है विसमें दालरों में खाना जो घर में हम डेली पकाते वो जो खाना रहता हो खाना है वन टेबल स्पन फुल के खरी ज्यादा ने दाना और जो भीगेवा पानी एक्स्ट्रा जो बच गया इसको फेकना नहीं ग्रैंड करते हैं अगर ग्रैं पानी से ही दोश अच्छे बनते हैं इसको फेकना नहीं है चलिए लास्ट रिपी होड़े है चलिए अब सुफा के 9 बज़े में भीगाई थी और शान के 9 बज़े टाइम इसको ग्रैंड कर ली अब इसको धापके रख दींगे और नमक सुफा में डालेंगे फिर सुफा मे चलिए अब इसको तयार करेंगे और 12 घंटे सो भीगने छोड़ेंगे इसको धापके सुफा में चेक करेंगे अब धापके छोड़ेंगे सुफा होगे अब इसको अच्छे से फर्मेंट हो गया अब इसमें डालेगे 3 टीसपन फुल नमक रार्त में नमक नहीं डाले इसको बा Er de इसको एक बार अच्छी से मिक्स खल énerगे और यह बहुत गाड़ा है इसको थोट साडील हुँना यह बहुत गाड़ा है त्टोड़ा-वानईटा आई चलिए बरावन और में 250 ग्राम आलू ली और इसो गला के मोटा मोटा मैश करकर रख ली इसके लिए एक पैन कड़ई ली और कड़ई में ओयल दाली 3-4 टेबल स्पॉन अब इसमें 1 टेबल स्पॉन राई दालने के पाद इसमें दालेंगे 1 टेबल स्पॉन मूंकी दाली तक इसके पर्ज के राई टाकने लगना मूंकी दान आले हल्किसी पराउन होना मूंकी दान पराउन होने ले वेसम दाले प्यास है त्री मुर्यम स्पॉन जादा मोटा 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 स्थन ले थोड़ा जब दो हरे लोशे को बाहरे कर चले और कुछ करया करें चकते हैं जब यह दानेगे यूजराई बाइस ट्रग लेकर दिन हण्वराइस अग्यूद्वर, अग्यूद्ष भाइओ अलडी जहादा गलाना नहीं हमाओ को प्यास को बिखुल सुला हलकी सी सॉफ्ट करना एक कच्छा पन जाना और हलकी सॉफ्ट करना तीन मिनेट तीन से साथ में धीमे फिलिम पर छोड़ देंगे ठापके अब हम इसके चेटनी के तयारे करेंगे इसके लिए मैं लिए हूँ टू टेबल स्पन फुल फन दें और टू से त्री टेबल स्पन खोपरा है उसको कदूगश कर लिए और यह घर का जो हम मसालों में यूज करते है वह खोपरा है इसको रोस्ट ने करी अगर इसके बदले आ जरा जो तो घच्चा नारील इसमें दाल सकते हुए सकते हुएτο और दो हरे मिर्चों को पीसल सकर लिए और 예요 म Зथिए ँस स्पन डालेंगे इसमें दालेंगे डाहिच्पन दम्तफया और यह डाहिचा पणख्या सस्पन पाने हुए अब इसमें आप बिखमर दालेंसे, प्याज अच्छे से सौप्ट लिए अब इसमे दालेंगें, जो आलू को भाम लिएकर मोटा-मोटा क्रेश के लिए थे आलू टालेंगें, आलू दान लेके बाठ इसको प्याजना अच्छे से लिख करनेंगें तोड़ा दाल चाहिए, इसमें थोड़ा आपने दालें फ्लेम को तेज़ करेंगे और हलका सा इसको पका लेंगे जराह सा पाने दाले लेए और हला धनागे आज को साबी सी लखना लगली गली भी बिरेना लिकल नरम सॉक टाहना जले थोग आसा हलका सा पाने दाने कट में इसको पका लिए आलू को पाने भी अच्छा ब्राई हो गया आज अच्छा से बन गया अलू कसा लिए जोशे का हम खाते होटल में उसी तरह वाना और इसकी स्मेल और राई और मूं की दान से इसमें बहुत अच्छा स्मेल आती जब इस लेंग को बन कर दें इसको साइड बर रख देंगे चाहिए जब देते जाएं अच्छा दें रख दूशेखां लगती है अच्छा से बंस्टे का पाने दूशे का हम रख दाए अच्छा अच्छा मिलाते हों तो फल्के से गोल्भ ठीराते ज़़ए अब इसमें 2 टीस्पन ओई ला लेंगे और इसको बड़े ठाले से अच्छे से ढ़ाब देंगे एक मिट तक ढ़ाब करेंगे एक मिट का निकालेंगे धककर जली एक मिट मिट का निकालेंगे तो खुला पकाएंगे जली अच्छे से बरान होने लगा अब इसको पल्ठाएंगे माशालाह बहुत अच्छा बिल्कुल रेस्ट्रेंट में मिलतेने दोश्या उसी तरह देखें बिल्कुल क्रेस्पी क्रेस्पी बना जैसा हम रेस्ट्रेंट में खाते उसी तरह से बिल्कुल क्रेंगे दुसरे दोशे के भी तरह से केम हम बना लगाएं दुसरे दोशे के भी इसी तरह हम उसारी दोशे में बना लगें एक टूटी स्पुन के फुल ओयल दादू है और इसको फिर इससी दार से ध्राब के एक निट के लिए छोड़ देंगे एक निट के बाद हम लखका निकाल के खुला पकाएंगे चलिए उपर से स्वारा बुरॉन नजर आरा इसको अलगा सा प्रठालें जले मार्शालला से बहुत अच्छे दोशी बने और इसके साथ जो चटनी मिना है और आलू का साला न सारे चीज़ें मार्शालला से बहुत अच्छे बने मेरी रसीपिया आपको पसन आए तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें शुकुरिया करें